Hello everyone, welcome to Navankur Digi Lessons. इस वीडियो में हम विज्ञान के चमत्कार निबंध को पढ़ेंगे, उसे समझेंगे। तो सबसे पहले तो हम यह समझते हैं कि निबंध लेखन की आवश्यकता क्यों होती है और निबंध किसे कहते हैं। तो किसी विषय पर गद्य में लेख लिखना निबंध लेखन कहलाता है। हम दूसरे शब्दों में अगर समझें तो किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान या विषय के संबंध में निश्चित समय एवं सीमा में लिखित में विचार प्रस्तुत करना निबंध कहलाता है। क्या? किसी वस्तु, किसी व्यक्ति, किसी स्थान या किसी विषय, यानी आप जैसे समझ सकती हैं किसी व्यक्ति यानी जैसे आपने महात्मा गांधी जी के ऊपर निबंध लिखा होगा के बारे में, यानी किसी वो व्यक्ति हो गए, किसी स्थान जैसे कि आपने ताजमहल के बारे में भी निबंध लिखा होगा, जैसे बहुत सारी किसी विषय यानी विज्ञान के चमत्कार को हम पढ़ेंगे, समाचार पत्र, पर्यावरण प्रदूषण की समस्या, आतंकवाद की समस्या, भारतीय समाज भारतीय समाज में नारी का स्थान, वृक्षारोपण, तो ये सारे विषय में से किसी भी विषय में एक निश्चित समय और निश्चित सीमा में लिखित विचार प्रस्तुत करना क्या कहलाता है? निबंध कहलाता है। तो और निबंध लेखन की आवश्यकता क्या होती है? तो क्या होता है कि विद्यार्थी की लिखित अभिव्यक्ति क्षमता, अध्ययन तथा चिंतन शक्ति का परीक्षण करने के लिए परीक्षाओं में निबंध संबंधी एक प्रश्न अवश्य पूछा जाता है। और इस प्रकार के प्रश्न के द्वारा क्या पता लगाया जाता है कि कौन विद्यार्थी कितना स्पष्ट, सरल एवं सही विचार रखता है, कैसे लिखता है। तो आइए चलिए हम विज्ञान के चमत्कार निबंध को देखते हैं। तो सबसे पहले निबंध में क्या होता है? प्रस्तावना। बीसवीं सदी विज्ञान के चमत्कारों का युग बन गई है। आज हम चारों ओर देखते हैं तो हमें विज्ञान के चमत्कार ही दिखाई देते हैं। विज्ञान आज जीवन का अभिन्न अंग बन गया है। इसके बिना आज का मानव जी नहीं सकता। और यह सच है, आज मानव विज्ञान का आदि बन चुका है। जैसे कि आप क्या लाइट के बगैर जी सकते हैं? नहीं जी सकते। आप क्या मोबाइल के बगैर जी सकते हैं? आज के लोग नहीं जी सकते। हम विज्ञान के आविष्कारों के इतने आदी हो चुके हैं कि ऐसा अब संभव नहीं है कि विज्ञान के बगैर हम जी सकें।
विज्ञान के कारण व्यक्ति ने अपने जीवन को सुख सुविधापूर्ण बनाने में कोई कसर नहीं रखी है। अब ये तो हो गई प्रस्तावना। अब विज्ञान के चमत्कार देखते हैं क्या क्या चमत्कार हैं। आइए हम विज्ञान के उन चमत्कारों पर दृष्टिपात करें जिससे मानव जीवन सुखमय बनता जा रहा है। बिजली यानी इलेक्ट्रिसिटी। बिजली रसोई घर से लेकर कारखाने तक मानव की सेवा में लगी रहती है। कार रसोई घर में क्या है? रसोई घर में भी बिजली काम आती है। फ्रिज बिजली से चलता है। इंडक्शन चूल्हा आप सभी ने देखा होगा, वो भी बिजली से चलता है। बहुत सारे लोगों, बच्चों के घर में भी होगा। पंखा भी बिजली से चलता है। वॉशिंग मशीन से कपड़े धोते हैं आजकल लोग। कपड़े प्रेस करने के लिए भी बिजली की आवश्यकता होती है। फ्रिज कूलर का आनंद देने के लिए भी बिजली ही काम आती है। तो बिजली क्या है? घरों और बाजारों को जगमग करती है। कृषि का कार्य संपन्न भी बिजली कराती है और सारे उद्योगों के संचालन में बिजली का उपयोग अनिवार्य हो गया। आगे शिक्षा के क्षेत्र में जैसे आप सभी लोग पढ़ाई करते हैं तो आप सभी की किताबें, कॉपियाँ आपने देखी होंगी। ये क्या है? प्रिंटिंग प्रेस ने इस सारी चीज़ों को प्रदान किया है। तो प्रिंटिंग प्रेस ने शिक्षा जगत की समस्याओं को हल किया है। पुस्तकें, पेन, पेंसिल, रबड़, कैलकुलेटर, कंप्यूटर, समाचार पत्र तथा मैगजीन आदि विज्ञान की अनुपम then है। मनोरंजन के क्षेत्र में radio, television, cinema, video, tape recorder, video games आदि मनोरंजन के साधन विज्ञान की क्या है? चमत्कार ही तो है। अगला, शिक्षा के क्षेत्र में, चिकित्सा सॉरी चिकित्सा के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में विज्ञान ने असीम उन्नति की है। X ray machine, plastic surgery, open heart bypass surgery, heart transplantation यानी हृदय प्रत्यारोपण, टेस्ट ट्यूब बेबी, अणुशक्ति से कैंसर रोग का निदान आदि आश्चर्यजनक उपचार क्या है? विज्ञान की ही तो then है। तो ये सब विज्ञान के ही तो चमत्कार हैं। कृषि के क्षेत्र में नाना प्रकार के रासायनिक खाद खेत में सोना उगल रहे हैं। ट्रैक्टर, थ्रेशर आदि मशीनों से खेतों में जुताई, बुआई, फसल की कटाई, निराई आदि कृषि कार्य आसानी से संपन्न किए जाते हैं। तो इन सभी से किसानों की क्या है, आर्थिक दशा में भारी परिवर्तन आया है और उन्नति हुई है।
अगला विज्ञान का क्या लाभ है? आवागमन के क्षेत्र में, यानी ट्रांसपोर्टेशन के क्षेत्र में। आवागमन के द्रुतगामी, सुलभ और सस्ते साधन विज्ञान के चमत्कार। पहले लोग जब गाड़ी, रेल, बस, कार नहीं थी, तब लोग क्या बैलगाड़ियों से एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, बहुत समय लगता था। आजकल क्या है, cycle, motorcycle, car, rocket, rail, helicopter, वायुयान सभी है। देश के, विश्व के किसी भी कोने में जाना हो, हम कुछ ही घंटों में पहुँच सकते हैं। तो यह सब किसकी देन है? यह सब भी विज्ञान की ही तो देन है। अब चीज के दो पहलू होते हैं, यदि उससे लाभ है तो क्या है, उससे कुछ हानियां भी होती हैं। जैसे विज्ञान से लाभ है तो उससे हानियां भी हैं। अभी हमने विज्ञान के लाभों के बारे में पढ़ा, विज्ञान से क्या हमें लाभ है। अब उसके हम दुष्परिणाम यानी दोषों के बारे में भी पढ़ते हैं। तो विज्ञान ने जहाँ अनेक वरदान दिए हैं, वहाँ इसके कुछ अभिशाप भी हैं। विज्ञान ने युद्ध सामग्री के रूप में एक से एक विषैली आग उगलने वाले अस्त्र शस्त्र तैयार किए हैं, जैसे कि एटम बम, हाइड्रोजन बम, नाना प्रकार के विध्वंसक बम हैं, जिनसे क्षण भर में यह संसार नष्ट हो सकता है। आए दिन परमाणु परीक्षण होते रहते हैं और हमने सुना भी है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, यानी सभी को पता है कि अमेरिका ने जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी में दो परमाणु बम गिराए थे। तो उन बमों से लाखों लोग मारे गए थे। तो बहुत ही नुकसान होता है इन परमाणु बम से। क्या होता है, इन परमाणु बमों से रेडियोधर्मी किरणें निकलती हैं और इनसे लोगों की मृत्यु होती है अथवा मानव शरीर पर बुरा प्रभाव पड़ता है। विज्ञान ने मानव जीवन को बनावटी बना दिया है, यानी प्रकृति से जो जीवन दा, दान दायिनी वायु मिलती है उसे छीन लिया है। प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, फलतः लोग अनेक बीमारियों का शिकार बनते हैं। रेलों, हवाई जहाज आदि आवागमन के साधनों से दुर्घटनाएं होती रहती हैं। बिजली से प्राण जाने का भी भय रहता है। अब लास्ट में कंक्लूजन यानी उपसंहार देखते हैं। तो इस प्रकार विज्ञान वरदान भी है और क्या है, अभिशाप भी। आवश्यकता इस बात की है कि हम विज्ञान के स्वामी बने रहें, सेवक नहीं, यानी उसके दास नहीं बनना है विज्ञान का। विज्ञान का क्या बनना है, स्वामी। और हमें क्या है, विज्ञान के हाथों खिलौना नहीं बनना है। जब तक हम विज्ञान का उपयोग मानव सेवा, परोपकार और जन कल्याण में करेंगे, तब तक तो यह वरदान सिद्ध होगा। यदि हम विज्ञान का दुरुपयोग कर विध्वंस में लगा देंगे, तब यह हमारे लिए अभिशाप सिद्ध होगा।
अतः हमें चाहिए कि हम विज्ञान का उपयोग मानव कल्याण के लिए करें। इसके लिए सर्वोत्तम उपाय है कि हम विज्ञान का अध्यात्म के साथ गठबंधन कर दें। तो इस प्रकार हमने विज्ञान की चमत्कार की प्रस्तावना, उसके लाभ, उसकी हानियाँ, सभी पहलुओं पर विचार किया, उनको देखा, उनको पढ़ा। तो इस तरीके से हमने विज्ञान के चमत्कार निबंध को पढ़ा है, समझा है। आप सभी इसको अपनी फिर कॉपी पर नोट कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं। Till then take care and thanks for watching.